दोस्तों एक कहानी है लूफी की जोकी समुद्र में एक बड़े खजाने को ढूंडना निकलता है और इस सफर में उसे मिलते हैं कई सारे विलन्स और कई सारे अच्छे दोस्त अब क्या लूफी उस खजाने को ढूंड पाएगा और कैसा होगा उसका ये समुद्री गोल्ड रोजर होता है लेकिन गोल्ड रोजर को आज पकड़ लिया गया है और मरीन फोर्स यानि की समुद्री सैनिकों के वाइस एड्मिरल गार्प उसे सभी लोगों के सामने मालने लाते हैं ताकि अब कोई भी पाइरेट बनने के बारे में ना सोचे और इस दुनिया से सभी पाइरेट्स खत्म हो जाएं मगर ऐसा नहीं होता क्योंकि गोल्ड रोजर अब तक का सबसे बड़ा पाइरेट था और उसने अपनी पूरी जिंदगी में काफी सारा खजाना एक खट्या करके कहीं छुपा दिया था गोल्ड रोजर सबको बताता है कि उसने समुद्र म जाओ और मेरा खजाना ढूंड कर दिखाओ और ये सुनकर लोगों में खजाने को ढूंडने का एक जज़बा पैदा हो जाता है तब ही गार्प ये दिखकर तुरंथ गोल्ड रोजर को मरवा देता है मगर अब कई सारे लोग गोल्ड रोजर का खजाना ढूंडने के लिए समुदर में जाकर पाइरेट्स बनने लगते हैं मतलब कि गार्प का पुरा प्लान उल्टा हो गया वो चाहता था पाइरेट्स खत्म हो जाए लेकिन गोल्ड रोजर के मलने के बाद पाइरेट्स का एक नया योगी शुरू हो गया और सभी पाइरेट्स गोल्ड रोजर के खजाने को जिसे वन पीस कहा जाता है उसे ढूनने निकल गए अब कहानी 22 साल आगे आती है जहां आमें एक लड़के मंकी डी लूफी को दिखाया जाता है लूफी गोल्ड रोजर के खजाने यानि की वन पीस को ढून कर पूरे समुद्र का सबसे बड़ा पाइरेट बनना चाता है इसलिए वो अपने सफर पर निकल चुका है लेकिन अब पहले ही दिन जिस बोड़ पर वो बैठा था उसमें पानी आने लगता है लूफी एक ड्रम में घुज जाता है और पानी में डूबने से बच जाता है मगर फिर उसका ड्रम पानी में तेरते हुए दो पाइरेट्स के जहाजों के पास पहुंच जाता है जिनके बीच आपस में लड़ाई हो रही थी यहां बड़े जहाज की कैप्टन अलविदा होती है जिसके ओपर मरीन फॉर्स ने काफी सारे पैसों का इनाम रखा था अलविदा अपने साथियों के साथ मिलकर दूसरे जहाज के लोगों को मारकर बंदी बना लेती है फिर अलविदा के साथी उसके जहाज का सामान लोटकर अपने जहाज पर लाने लगते हैं इसी बीच ये लोग उसी ड्रम को उठा कर अपने जैस में ले आते हैं जिसमें लूफी छुपा हुआ था फिर जब रात में सब सो रहे थे तो लूफी बहार आता है लूफी को यहाँ एक लगा कोबी मिलता है जोकि उसे देकर डर जाता है लूफी उसे शांत कराता है और कहता है कि वो उसे नहीं मारेगा फिर लूफी कोई को बताता है कि वो भी एक पाइरेट है कोई कहता है कि तुम कोई पाइरेट नहीं लगते इस पर लूफी कहता है कि सारे पाइरेट बुरे नहीं होते अब इसी बीच हम लूफी के पास्ट को देखते हैं जहां हमें पता चलता है कि लूफी बच्पन सही एक पारेट बनना चाहता था और लूफी को शैंक नाम का एक पारेट बहुत पसंद था और लूफी शैंक्स को अपना हीरो मानता था अब जब Shanks अपने सातियों के साथ इस आइलेंट पर वापस आता है तो लूफी Shanks से उसे भी उसकी टीम में शामिल कर लेने के लिए कहता है मगर Shanks उससे कहता है कि तुम अभी लोटेरे बनने के लिए तयार नहीं हो ये काम काफी खतरनाक है मगरी सुनका लूफी जहास पर एक उची जगा पर जाता है और सबके सामने अपने चेहर पर चाकू से एक रिशान बनाता है ताकि वो सबको दिखा सके कि अब वो बच्चा नहीं है और पाइरेट बन सकता है अब प्रेजन टाइम में कोबी इस सब सुनका लूफी से कहता है कि तुम एक पाइरेट बनने का सबना कैसे देख सकते हो इस पर लूफी कहता है कि पाइरेट्स बनकर हम समुदर में अपने साथियों के साथ एडवेंचर कर सकते हैं और हम पाइरेट्स बिलकुल आजाद होते हैं कोबी भी आजाद होना चाहता था लेकिन वो कहता है कि इस जहास की कप्तान अलविदा उसे आजाद नहीं होने देगी अब तब लूफी कहता है कि क्या तुम लोग ने किसी समुदरी मॉंस्टर को पकल रखा है इस पर कोबी कहता है कि ये अलविदा के खराटो की आजाद है कोबी लूफी को उपर ले जाता है और कहता है कि अभी सब सो रहे हैं इसलिए तुम यहां से निकल जाओ लूफी यहां से जा रहा था लेकिन तब ही उनकी आजाद सुनकर सभी लोग जाग जाते है और अलविदा भी यहां आ जाती है अलविदा को लगता है कि कोबी उसे धोका दे रहा था इसलिए अलविदा अपने हतियार से इन दोनों पर हमला कर देती है मगर लूफी उसे बचा लेता है लूफी अकेले ही अलविदा उसके सबी सातियों से लड़ता है और उसे गोलियों से भी कुछ नहीं होता अलविदा अपना भारे भर का मातियार उसके मारती है लेकिन लूफी अपने शरीर को लचीला बनाकर अलविदा से बच जाता है ये देखकर अलविदा भी हैरान हो जाती है लूफी अपने पूरे शरीर को लचीरा करके अपनी पावर से जहास के दूसी तरफ जाता है तब ही अलविदा आकर उस पर हमला करती है लेकिन लूफी बच जाता है और उसके जहास पर ही आग लग जाती है अलविदा को काफी गुसा आता है वो कोबी को मारने वाली थी तब ही लूफी बीच में आकर उसे बचा लेता है इसके बाद लूफी अपने स्पेशल मूव गम गम पिस्तो करते हुए अलविदा को उड़ा देता है और अलविदा सब को अलविदा कह कर चली जाती है यहां आप सभी लोग लूफी से डर कर हर मान लेते हैं और लूफी कोबी के साथ यहां से जाने लगता है इसके बाद हम एक तलवार बाज रोरो नौवा जोरो को देखते हैं जो की सभी समूदरी पाइरेट्स का शिकार करता है यहां एक आदनी मिश्टर सेवन जोरो को अपनी टीम में शामिल होने का उफर देता है मगर जोरो उसे मना कर देता है इसके बाद जोरो मिश्टर सेवन से फाइट करता है जोरो काफी अच्छा तलवार बास था और वो अपनी दोनों तलवारों की मदद से मिस्टर सेवन के दो टुकड़े कर देता है और फाइट में जीच जाता है वही लूफी और कॉबी उस जहाद से निकल चुके थे कॉबी लूफी से पूछता है कि तुम्हें लचीले होने की पावर्स कैसे मिली इस पर लूफी बताता है कि जब वो छोटा था और शेंक्स ने उस अपनी टीम में शामिल करने से मना कर दिया था तो गुस्से में उसने शेंक्स के खजाने में से एक डेविल फ्रूट खा लिया जिसके बाद उसे ये लचीले होने की पावर्स मिल गई अब प्रेजन डे में कोभी पूछता है कि हमें कहां जाना है इस पर लूफी कहता है कि हम ग्रेंड लाइन पर जा रहे हैं जहां वन पीस छुपा हुआ है कोभी पूछता है कि क्या तुम्हें ग्रेंड लाइन का रस्ता पता है लेकिन लूफी को Grand Line का रास्ता नहीं पता होता अब यहीं को भी बताता है कि उसका भी एक शपना है वो मरीन बनना चाता है और कम्जोर लोगों की मदद करना चाता है यह सुनकर लूफी कहता है तो फिर ठीक है हम पास के मरीन बेस पर चलते हैं वहां से मुझे ग्रेंड लाइन का मैप मिलेगा और तुम वहां मरीन बनने के लिए रोख जाना जिसके बाद ये दोनों मरीन बेस पर जाने लगते हैं इसी दोरान हम एक लड़की नामी को देखते हैं जो कि एक छोटी सी बोट पर मर रही थी तब ही उसे एक बड़ी बोट जिसमें दो आदमी थे नामी उनसे मदद मांगती है लेकिन नामी देखती है कि ये दोनों तो लुटे रहे हैं इसलिए नामी अपने पास रखे एक बोक्स को बचाने लगती है ऐसा लगता है कि उसमें कोई खास खजाना है और ये देखकर वो दोनों लुटे रहे अपनी और लुफी एक बार में खाना खा रहे थे और यहीं जोरो भी आ चुका था यहां एक छोटी लड़की जोरो के लिए राइस बोल बना कर लाती है लेकिन यहां के मरीन केप्टेन मौररं का बेटा हेलमोपो आकर उन्हें गिरा देता है और फिर उस लड़की से बत्तमीजी से बात करता है यह देखकर जोरो उसे माफी मांगने के लिए कहता है लेकिन वो अपनी तलवार निकाल लेता है तब ही जोरो उससे फाइट करता है फिर और मरीन ओफिसर्स आकर जोरो पर हमला कर देते हैं लेकिन जोरो उन सब को बिना तलवार निकाल ही हरा देता है तब ही मोक्य का फाइदा उठा कर नामी भी एक मरीन ओफिसर को बेहोश करके एक कोने में ले जाती है यहां कोबी एक टेबल के नीचे छुपा हुआ था और लूफी मज़े से फाइट देख रहा था यहीं जोरो मरीन से निकाट को मार कर कैपटन के बेटे को मारने वाला था तब ही वो कहता है कि मुझे छोड़ दो तुम जो मागोगे मेरे डेट तुमें दे दे देंगे यह सुन कर जोरो अब मरीन कैपटन मॊर्गन के पास अपना इनाम लेने आता है क्योंकि वो पारेट्स को मारता था लेकिन मॉर्गन उसे इनाम देने के लिए कहते है कि तुम्हें मेरे पास साथ दिनों तक कैद रहना होगा ये सुनकर जोरो कहता है कि मुझे कैद करने की कोशिश की तो सबसे पहले तुम्हारा पिल्ला मरेगा तब ये सुनकर मॉर्गन का बेटा भढ़क जाता है मार उसके डैड उसे ही दूर फेक देते हैं इसके बाद मॉर्गन जोरो से कहता है कि तुम्हारे इस हरकत के बाद कोई भी मरीन बेस तुम्हें इनाम नहीं देगा इसलिए तुम हमारे साथ काम करने लगो या फिर 7 दिनों तक यहां कैद रहो ये सुनकर जोरो मॉर्गन के साथ काम करने से मना कर दिता है और 7 दिनों के लिए कैद हो जाता है फिर अगले ही दिन लूफी ग्रेंड लाइन के मैप को चुराने के लिए यहां आ जाता है लूफी जोरों को देखकर उसे आज़ाद करा देता है इसके बाद लूफी उसी राते से वापस चला जाता है यही नामी भी उसी मरीन ओफिसर की युनिफर्म चुरा कर अंदर घुज गई होती है नामी भी ग्रेंड लाइन का मैप चुराने आई थी लेकिन वही ओफिसर यहां आकर नामी को पहचान लेता है फिर यह दोनों मरीन ओफिसर नामी पर हमला कर देते हैं मगर नामी उन दोनों को मार कर उनका काम तमाम कर देती है तब ही उपर से लूफी टपकता है और लूफी ने सारी बाते सुन ली होती है जिससे ये दोनों जान चुके थे कि वो दोनों ही यहां Grand Line का मैप चुराने आए हैं लुफी मॉर्गन के ओफिस में जाने लगता है क्योंकि Grand Line का मैप वहीं रखा हुआ है तब ही नामी भी उसके पीछे जाती है अचानक इनके सामने मॉर्गन आ जाता है लेकिन वो नामी को एक मरीन समझता है और नामी कहती है कि मैं इस मुझरिम को पकड़कर ले जा रही हूँ इसे अभी भी अरेश्ट किया गया है अब ये सुनकर मॉर्गन यहां से चला जाता है लेकिन चलाग नामी ने मॉर्गन की जिप काट ली होती है और उसके ओफिस की चाबियां चुरा ली थी और अब ये दोनों मॉर्गन की ओफिस में घुश जाते हैं ये दोनों ग्रेंड लाइन की मैप को ढूनने लगते हैं तब ही मॉर्गन को वहीं वो दोनों ओफिसर मिलते हैं जो कि अभी पिटे पड़े थे वो दोनों मॉर्गन को बताते हैं कि वो लाल बालों वाली लड़की घुस पैठिया है ये सुनकर मॉर्गन यहां इमर्जेंसी अलाम बजवा देता है दूसरी तरफ लूफी और नामी को वही तिजोरी मिल चुकी थी जिसमें ग्रेंड लाइन का मैप रखा है लेकिन नामी से वो तिजोरी नहीं खुलती तब ही बाहर मॉर्गन आकर उस दिर्वाजे को तोड़ने लगता है ये देखकर लूफी अपनी तागत से पूरी तिजोरी को उठाता है और नामी के साथ महां से नीचे कूच जाता है ये दोनों सिंदा बच जाते हैं लेकिन फिर मरीन सैनिक यहां आकर इनने चारों तरफ से गहर लेते हैं मगर लूफी और नामी उनसे लड़कर उन्हें मालने लगते हैं तब ही जोरो भी अपनी तलवारी लेकर यहां आ जाता है और देखता है कि ये दोनों बचे तो पिट रहे हैं इसलिए जोरो भी इनकी मदद करता है फिर ये तिनों सारे मरीन सैनिको को मार देते हैं तब ही मॉर्गन यहां आ जाता है मॉर्गन के हाथ में हत्यार लगा था जिससे वो इन पर हमला कर देता है तब ही जोरो और लुफी उससे फाइट करते हैं लेकिन मॉर्गन काफी पावरफुल था इसलिए जोरो को अपनी तीसी तलवार भी निकालनी पड़ती है जोरो से निकाल कर अपने मूँ से पकड़ता है और मॉर्गन को मालने लगता है इसके बाद लुफी अपने गम-गम पिस्तो मूफ से उसे मारकर दूर फेक देता है ये तीनों मरीन से बच जाते है फिर जोरो इनकी और मदद करता है और ग्रेंड लाइन की तीचोरी को लुफी की शिप तक ले आता है तब ही मॉर्गन का बेटा हैलमेपो इस बोर्ट को लेकर निकल जाता है दूसी तरफ हम फिर से गार्प को देखते हैं जिनोंने 22 साल पहले गोल्ड रोजर को पकड़ा था गार्प को पता चलता है कि मरीन बेस से कोई उनका ग्रेंड लाइन का मैप चुरा कर ले गया है और ये जानकर गार्प इसी बेस पर आने रखते हैं इसके बाद हम एक जोकर को देखते हैं और उसे भी ग्रेंड लाइन का मैप चाहिए था इसलिए वो अपने लोगों को लूफी के पीछे मैप चुराने के लिए बेशता है दूसी दर लूफी, जोरो और नामी उसी बोर्ट से आगे बढ़ रहे थे यहां नामी उस तीज़री का खोल लेती है और इसमें इने ग्रेंड लाइन का मैप मिलता है फिर नामी जोरो और लूफी को बताती है कि पूरी दुनिया का समुदर चार हिस्सों इस्ट बलू, नॉर्थ बलू, वेस्ट बलू और साउथ बलू में बटा हुआ है और जमीन की लाइन को रैड लाइन कहा जाता है और इसके लावा जो लाइन इसके बीच में है उसे ग्रेंड लाइन कहा जाता है अब ये तीनों वहाँ जाकर वन पीस धुनने के बारे में बात कर रहे थे तभी उसी जोकर के लुटेरे यहाँ आकर इनकी बॉर्ड पर हमला कर देते हैं वो लोग बेहोशे की गैस को इनकी तरफ फेकते हैं जिससे ये तीनों बेहोश होने लगते हैं तभी लुटेरे को देखकर ग्रैन लाइन के मेप को अपने मुग के अंदर छुपा लेता है फिर वो सभी बेहोश हो जाते हैं इसके बाद जब यह तिनों जाकते हैं तो यह तिनों कैद हो चुके थे लोटेरों ने इनकी सारी चीज़े ले ली होती है लेकिन लूफी कहता है कि ग्रेंड लाइन का मैप मेरे पास बिल्गूल सेफ है अब तबी ये बॉक्स खुलता है और ये तीनों एक स्टेज पर होते हैं और जोकर यहां शो दिखा रहे थे यहां लोगों को गुलाम बना कर उनसे जबरदस्ती तालिया बजवाई जा रही थी अब तबी यहां इनका कैप्टन यानि कि वही जोकर आता है और बताता है कि मेरा नाम बगी है लूफी इसे पैचान लेता है क्योंकि बगी भी एक पाइरेट होता है और इसके उपर भी काफी सारे पैसो का इनाम था लूफी बगी से कहता है कि वो भी पाइर्ट का किंग बनने वाला है लेकिन बगी यह सुनकर हसने रगता है और कहता है कि वन पेस को ढूनकर मैं पाइर्ट का किंग बनूँगा अब بگी इंसे Grand Line का मैप मांगता है तब ही चालाक नामी अपनी चाला की दिखाती है और कहती है कि हमारे पास Grand Line के मैप से बढ़िया भी एक चीज है यह कहकर नामी लूफी की टौपी को उच्छाल देती है और यहां से भाग जाती है लूफी अपनी टोपी को पकड़ने के लिए अपना हाथ लंबा करता है और सभी लोग उसे देखते ही रह जाते हैं वही नामी जब सरकर से बाहर पहुंसती है तो देखती है कि बगी ने इन लोगों के पूरे शेयर को तबाह कर दिया है अब तब भी बगी के लोग आकर नामी को पकड़ कर वापस बगी के पास ले जाते हैं इसके बगी के साथी जोरो और नामी को पकड़ कर यहां से ले जाते हैं यहां बगी लूफी से उस मैप के बारे में पूसता है लेकिन लूफी उसे मैप के बारे में कुछ भी नहीं बताता इस पर बगी उसके हाथ पेरा को बांध कर उसे खीचने लगता है लेकिन लूफी को कोई फरक नहीं पड़ता उल्टा उसे तो और मज़ा आ रहा था तब ही बगी लूफी की टॉफी को देखकर उसे पहचाल लेता है और कहता है कि ये तो शैंक्स की टॉफी है बगी कहता है कि तुम्हारी उमर में मैं और शैंक्स भी एक ही टीम में थे लेकिन फिर शैंक्स ने भी मुझे दोका दे दिया अब यहां बगी लूफी से मैप लेने के लिए यहां एक बच्चे को मारने वाला था तब ही लूफी अपने आपको छुड़ाता है और गम-गम पिस्तो करते हुए बगी की गर्दन उड़ा देता है मगर सर अलग होने के बाद भी वो जिन्दा रहता है इसके बगी बताता है कि मैंने भी तुम्हारी इतना डैविल फूट खाया था जिससे मुझे ये पावर्स मिली है इसके बगी बेहोशी की गैस की मदद से लूफी को दुबारा बेहोश कर देता है दूसी तरफ जोरो और नामी अब कैद हो चुके थे लेकिन नामी के पास ताले को खुलने के लिए एक चाबी थी नामी उसे वो लोग खुलने की कोशिश करती है तभी यहां बगी का एक आदमी आ जाता है जोरो ने इस आदमी के भाई को और इसके पुराने सातियों को पहले दोड़ा-दोड़ा कर मारा था इसलिए अब यह जोरो को मालने वाला था वो जोरो को घुमाता है और उसके चाकू मालने लगता है लेकिन यह प्रो निशाने बास था इसलिए इसका एक भी निशाना ठीक नहीं लगता अब तभी नामी लोग खुल लेती है और इसके एक लात मारती है इसके बाद जोरो इसे पकड़ लेता है फिर नामी उसे चुड़ाती है और जोरो इस लुटेरो को असानी से बेहोश कर देता है वहीं दूसी तरफ गार्प जोकी जबेस के वाइस एड्मिरल है वो यहां पहुत जाते हैं यहां मॉर्गन उनसे जुट बोल रहा था और बता रहा था कि उसके बेटे की गलती की वज़े से वो पाइरेट ग्रेंड लाइन का मैप चुराकर यहां से ले गए मॉर्गन कहता है कि कोबी जोकी नया कैड़ेट है उसने मेरे बेटे को बचा लिया नहीं तो वो भी मारा जाता अब गार्प कोबी को देखकर सब कुछ समच जाता है कि कोबी लूफी के साथ मिला हुआ है इसलिए गार्प कोबी को अकेल में मिलने के लिए बुलाता है और पूसता है कि तुम उन पाइरेट्स के साथ कब से काम कर रहे हो यहां गारप का साथ ही कहता है कि एक बार मैं तुम्हें लूफी के साथ देखा गया था इसलिए अब हमें सच बताओ यह सुनकर कॉबी गारप को सब कुछ सच बता देता है कि लूफी ने मुझे अलविता से छुड़ाया था फिर वो यहां आ गया और क्योंकि वो हमेशा से मरीन बनना चाहता था इसलिए वो मरीन बनने के लिए यहीं रुख गया गारप समझ जाता है कि लूफी सच कह रहा है इसलिए गारप कौबी को लूफी को पकड़ने के लिए अपनी टीम में शामिल कर लेता है वहीं दूसी तरफ बगी ने लूफी को एक टैंक में कैद कर दिया होता है जिसमें समुदरी पानी भर रहा था और समुदरी पानी की वज़े से लूफी की टागते कमजोर पर चुकी थी यहां बगी दुबारा से लूफी से वो मैप मांगता है मगर लूफी उसे वो मैप नहीं देता तभी बगी टैंक में पानी की स्पीड बढ़ा देता है इसी दोरन हम छोटे लूफी को देखते हैं जो कि शैंक्स के उसे छोड़ कर जाने से दुखी था तभी यहां एक और पाइरेट अपने सातियों के साथ आता है और लूफी को परेशान करने लगता है मगर तभी शैंक्स अपने सातियों के साथ यहां आ जाता है और उस पाइरेट की टीम की लंका लगा देता है तभी वो पाइरेट लूफी को लेकर समुदर में चला जाता है मगर तभी इनकी बोट पर एक बड़ा सजीव हमला कर देता है जिससे वो पाइरेट पानी में डूब कर मर जाता है यहां लूफी भी पानी में डूबने लगता है तभी शैंक्स आकर उसे बचा लेता है फिर वो मॉंस्टर पानी से बहार आता है और इन पर हमला करता है शैंक्स बीच में आकर लूफी को बचा लेता है इसके बाद शैंक्स उसकी आँखों में आखे डलकर देखता है और उससे डड़ा कर भगा देता है नगर उस मॉंस्टर ने शैंक्स का एक हाथ खा लिया होता है और ये देखकर छोटे लूफी को काफी दुख होता है मगर इससे लूफी समझ जाता है कि वो भी पाइरेट बनने के लायक नहीं है इसके बाद शैंक्स लूफी को छोड़कर चला जाता है लेकिन जाते समय शैंक्स लूफी को अपनी टोपी देता है और लूफी के पास शैंक्स की ये आखरी निशानी थी लेकिन अब प्रेजन टाइम में बगी उसी टॉपी को खराब करने लगता है लूफी को ये देखकर काफी घुसा आता है तब ही यहां जोरो और नामी आ जाते हैं और टैंक को चटका देते हैं बगी अपने साथियों को देखता है लेकिन जोरो और नामी मिलकर पहले उसके सारे साथियों को सफाय कर चुके थे इसके बाद टैंक भी डूटता है और लूफी बाहर आता है तब ही लूफी के अंदर से वो मैप बाहर आ जाता है लेकिन लूफी के लिए मैप से पहले उसकी टॉपई ज़रूरी थी लूफी टॉपई को उठाता है तब ही जोरो उसे तरवार से मारता है लेकिन अपने स्पे lasers power की मदद से बागी जोरो से बज जाता है वो अपने शेरिल के कई सारे टुक्णे करके Zoro और Nami पर हमला करके उन्हें मारता है तब ही Lofi बगी से फाइट करने के लिए उठता है और उसे मारने लगता है लेकिन बगी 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 पर भी भारी पर रहा था तब ही Lofi को यहां कई सारे बॉक्स दिखते हैं Lofi नामी को वो बॉक्स दिखाता है इसके बद Zoro और Lofi मिलकर बगी के टुकड़ो को पकड़कर उस बॉक्स की तरफ फिखते हैं और नामी उन्हें कैद कर देती है फिर बगी अब छोटा हो जाता है इसके बद Lofi उस अपने स्पेशल मूब से यहां से उड़ा देता है फिर Lofi वो मैप नामी के हाथों में सौपता है क्योंकि अब वो तीनों अच्छे दोस्त बन चुके हैं इसके बद Lofi, Zoro और नामी यहां कैद लोगों को आजात कराते हैं दूसी तरफ गार्प ने वहां के कैप्टन मौर्गन को कैद कर लिया होता है क्योंकि कैप्टन मौर्गन एकदम ब्रश्ट कैप्टन था इसके बाद गार्प कुछ नए मरीन सैनिकों को लेकर खुद Lofi को पकड़ने का फैसला करता है उसके नए मरीन सैनिकों में मौर्गन का बेटा हेलमेपो और कोबी भी शामिल होते हैं और ये लोग Lofi को पकड़ने के लिए समुदर में निकल जाते हैं वहीं Lofi और लोगों को आज़ात करने के बाद जोरो और नामी के साथ अपने सफर पर निकल चुका था तब ही हम नामी को देखते हैं जो कि कि किसी इसे फोन पर बात करती है और कहती है कि मेरे पास Grand Line का मैप है और मैं आ रही हूँ यानि कि नामी इन्हें धोका दे रही है अब इसके बद हम साथ साल पहले के सायरफ विलेज को देखते हैं जहां एक बच्चा उसौप हमेशे शोर मचा कर सब को डराता है और कहता है कि लुटेरे आ रहे हैं शुरू में सभी लोग उसकी बातों को सच समझ कर उससे डरते थे लेकिन कुछ सालो बाद ही लोग समझ गए कि उसौप जूट बोलता है इसलिए अब कोई भी उसकी बात पर विश्रास नहीं करता कहानी प्रेजन डे में आती है जहां उसौप अब बड़ा हो चुका है लेकिन अब भी वो सबसे कहता है कि लुटेरे आ रहे हैं लेकिन अब भी कोई उसकी बातों पर विश्रास नहीं करता अब यहीं लूफी और उसके दोस्त आगे बढ़ रहे थे लेकिन उनका जहास खराब हो जाता है इसलिए यह लोग नया जहास खरीदने के लिए उसौप के आइलेंड पर आ जाते हैं और अपने जहास को पानी में डूबो देते हैं ताकि कोई भी इन्हें ना ढून पाए दूसी तरफ गार्फ लूफी को ढूनने के लिए आगे बढ़ रहा था तब ही गार्फ देखता है कि कोबी इस जहास पर बाकियों से अच्छा काम करना जानता है इसलिए गार्फ कोबी को अपने साथ ले जाता है और हेलम अप उसे काम करने के लिए कहता है वहीं दूसी तरफ उसी जोकर बगी ने अपने सारे पार्ट सफिर से निकाल लिये होते हैं लेकिन फिर एक आदनी उसके पास आता है और कहता है कि तुम्हें आरलोंग ने बुलाया है मगर बगी आरलोंग के पास जाने से मना कर देता है तब ही वो फिशमेन बगी के डाइक लो का हाथ मार कर उसे बेहोश करता है और अपने साथ ले जाता है वहीं लूफी और उसके साथी जहास देख रहे थे तब ही लूफी को एक जहास पसंद आ जाता है और इसी जहास पर लूफी को उसोप मिलता है उसौफ इस जहाज की देखभाल करता था और वो कहता है कि अगर तुम्हें ये जहाज खरीदना है तो मैं तुम्हें अपनी दोस से मिलवा सकता हूँ उसका ही ये जहाज है बलकि उसका ही ये पूरा आइलेंड है ये सुनकर लूफी जॉरो और नामी उससे मिलने के लिए तयार हो जाते हैं इसके बाद उसौप उन्हें अपनी दोस्त के घर ले जाता है ये घर काफी बड़ा होता है फिर यहाँ एक लड़की आती है वो अपने बटलर क्लाडूर के साथ थी और आज काया का 18 जन्म दिन था उसौप काया को बर्त रिविश करता है और लुफी जोरो और नामी को अपना साथी बताता है फिर काया उसौप और उसके साथियों को आज यहीं डिनर करने के लिए कहती है इसके बद क्लाडूर इन्हें नहा कर कपड़े बदर लेने के लिए कहता है यहां काया के मॉम डेट की देथ हो चुकी थी और काया भी काफी बिमार रहती थी इसलिए उसके नोकर और क्लाडोर ही पूरा घर समालते हैं अब इसके बदम काया को देखती हैं जो कि अकेली रूम में बैठी थी तबी खूफिया रास्ते से उसके पास आता है और उसे गिफ्ट के तोर पर समुदरी मोती देता है उसक काया को खुश करने के लिए उसे जूटी जूटी कहानियां सुनाता है कि वो बड़े बड़े एडवेंचर कर चुका है तबी काया को खासी आती है उसके उसकी चाय पिलाता है जिससे काया को थोड़ा अच्छा महसूस होता है यहीं लूफि और नामी इतने सारे कप्ड़े देखकर कन्फ्यूज हो रहे थे कि वो कौन से कप्ड़े पहने अब तबी यहां जोरो आता है और लूफि और नामी से पूरता है कि काया के साथ जो आदमी था क्या वो तुम्हें जाना पैशाना लग रहा था लेकिन नामी और लूफि मना करते हैं वहीं वो आदमी कलाडोर अपने चिकनी चुपड़ी बातों से काया का दिर जीत लेता है काया उसे अपना अच्छा दोस्त मानती है मगर हकीयत में कलाडूर दोनों नोक्रों के साथ मिलकर काया को मालने का प्लान बना रहा था ताकि इस आइललन पर वो राज कर सके और इसी वजह से कलाडोर रोज काया को थोड़ा-थोड़ा जहर दे रहा था जिस वजहसे काया लगातार बीमार रहती है यहां काया के शेफ ने कई सारा जहरीला सीफ बनाया होता है ताकर वो लोग काया को मार सकें वहीं दूसी तरफ कोभी को अपने साथ गेम खेलने के लिए कहता है वो दुनों गेम खेलने लगते हैं और गार्प उसे गेम खेलते हुए समझाता है कि अगर तुम हार के बारे में सोचते रहोगे तो तुम हारते ही रहोगे इसलिए तुम्हें जीत के बारे में सोचना होगा इसके बाद जब कोभी जीत के बारे में सोचता है तो वो गार्प को भी गेम में हरा देता है वहीं दूसी तरफ लुफी, जोरो और नामी पार्टी का मज़ा ले रहे थे यहीं नामी एक आदमी मेरी से बात करती है जो कि काया का सारा बिजनेस समालता है अब इसके बाद यहां काया क्लाडोर के साथ आती है फिर काया मेरी से मिलती है जोरो क्लाडोर से बात करता है और पूसता है कि क्या हम पहले मिल चुके हैं तुम मुझे जाने पैशाने लगते हो लेकिन क्लाडोर मना कर देता है यहीं मेरी काया से कुछ बात करना चाता था लेकिन क्लाडोर उसे रोग देता है और सब को खाना खाने के लिए कहता है फिर जब ये सब लोग खाना खा रहे होते हैं तो इसी बीच लूफी काया से उसी जहाज के बारे में बात करता है काया कहती है कि मेरे मॉम डेट के जाने के बाद जहाजों का बिजनस मेरी समालते हैं लेकिन आज रात के बास सब बदल जाएगा, क्यूंकि आज मैं 18 साल की हो जाऊंगी, और सारा बिजनस मेरे पास आ जाएगा, ये सुनकर लूफी काया को बताता है, कि हम पाइरेट्स हैं, और हम लोग ग्रेंड लाइन की तरफ जा रहे हैं, इसलिए हमें तुम्हारा वो जहा चाहिए, अब तब ही काया की तब इस खराब होने लगती है, ये देखकर क्लाडोर इन सब को यहां से जाने के लिए कहता है, मगर काया कहती है कि आज रात इन्हें यहीं रुकने दो, ये सुनकर क्लाडोर भी छुप हो जाता है, और काया को उनके रूम की तरफ ले जाने ल यहां हम देखते हैं कि क्लाडर के पास भी स्पीर और ब्लेड की पावर्स हैं जिनसे क्लाडर मेरी को जान से मार देता है इसके बाद हम फिर से बगी को देखते हैं जिसे वही फिश्मेन पकड़कर आरलोंग के पास ले आया था और आरलोंग बकी से कहता है कि मैं पूरे इस् कि लूफी कहा है बगी कहता है कि मुझे छोड़ दो मैं उसे ढूनने में तुम्हारी मदद करूँगा आरलोंग मान जाता है वही रात में लूफी और खाना खाने के लिए अपने रूम से बाहर निकलता है तब ही उसे जोरो मिलता है जो कि पीने के लिए कुछ ड्रिंक ढून रहा था फिर वो दोनों एक साथ किचन में जाते हैं जहाईने उसोप मिलता है वो पहले से यहां बैठा था जोरो और लूफी उसोप से बात करने लगते हैं दूसी तरफ नामी भी अपने रूम से बाहर आकर यहां की चीज़ों को चुराने लगती है तब ही वो काया के यासोप है लूफी उनका नाम सुनकर उन्हें पहचान लेता है और बताता है कि मैं उनसे मिल चुका हूँ वो शैंक्स की टीम में है उसोप उनके बारे में सुनकर काफी खुश हो जाता है तब ही जोरो उसोप से पूछता है कि यहां ड्रिंक है क्या उसोप बताता है कि नी में Black Cat Pirates का Captain है जिसका नाम कुरो है और इसके उपर भी काफी सारे पैसों का इनाम है Zorro क्लाडोर पर हमला करता है लेकिन क्लाडोर बच जाता है फिर क्लाडोर की एक साथी यहां आकर Zorro को मार कर बेहोश कर देती है तभी उसोब एक पतली गली पकड़ कर यहां से निकल लेता है क्लाडोर अपने दुरों साथियों से इन बोडिस को ठिकाने रगाने के लिए कहता है और यहां से चला जाता है वहीं उपर लूफी ने वहीं सारा जहरी लसूअब पीलिया हوتा है जिससे वो वहीं लुटेरे आ चुके हैं लेकिन इस बार सच बोलते हुए भी कोई भी उसोप की बात पर विश्वास नहीं करता तभी कोबी अपने सातियों के साथ यहां आ जाता है उसोप कोबी को सब कुछ बताता है और कहता है कि वो बटलर असलमें ब्लेक कैट पैलेट का कैप्टन है जो कि छुपकर यहां रह रहा है मगर हेल्मेपो कहता है कि इस बजूट है क्योंकि ब्लेक कैट पैलेट के कैप्टन को मेरे डेड ने मार दिया था इसलिए हमें यहां सिर्फ लुफी को ढुनना चाहिए लूफी का नाम सुनकर उसोप ने बताता है कि लूफी भी वहीं है उसोप ने लूफी के पास लजाने लगता है वही नामी किचन में आती है तो देखती है कि लूफी बेहोश पड़ा है अब तभी यहाँ कोई आने लगता है नामी वहीं छुप जाती है फिर कलाडोर अपने सातियों के साथ यहां आता है और देखता है कि लूफी ने सारा जहरी लसूप पी लिया है नामी इंतीनों की बाते सुनकर सब समझ जाती है तब ही उसोप कोबी और बाकी मरीन सैनिकों के साथ यहां आ जाता है कलाडोर दरवजा खोलता है उसोब कहता है कि यही वो लुटे रहा है लेकिन क्लाडोर कोबी से कहता है कि उसोब मांसी ग्रूप से बिमार है और बच्पन सही वो ऐसी कहानियां बनाता रहता है यह सुनकर कोबी के लावा कोई भी उसोब की बातों पर विश्वास नहीं करता फिर हेलमेपो, क्लाइडोर से लूफी के बारे में पूछता है क्लाइडोर बेहुश लूफी को इन्हें सौंप देता है वही नामी बाहर आकर उसकी साती के एक पैन मार्कर से बेहुश कर देती है और यहां से भाग जाती है दूसी तर उसौब भी भाग कर काया के पास पहुँच जाता है इधर क्लाइडोर कोबी को यहां से जाने के लिए कहता है और इसके मूँ पर दरवज़ा बंद कर देता है वही नामी भी काया और उसौब के पास पहुँच चुकी थी फिर उसौब और नामी क्लाइडोर की सच्चाई काया को बताते है वहीं जोरो कुए में अब भी जिन्दा होता है जोरो वहां से बाहर निकलने की कोशिश करता है लेकिन वो कुए से बाहर नहीं निकल पा रहा था मगर जोरो हार नहीं मनता इसी बीच हम जोरो के पाश्ट को देखते हैं जब वो तलवार बाजी करना सीख रहा था यहां एक लड़की कुईना जोरो की काफी अच्छी दोस्त थी जोरो हमेशा उससे हार जाता था मगर फिर उन दोनों ने साथ मिलकर कड़ी ट्रेनिंग करी और एक दूसर से वादा किया कि हम में से एक इस दुनिया का सबसे बड़ा तलवार बाज बनेगा लेकिन फिल कुछ समय बाद ही कुईना की एक एकसिरेंट की वज़े से देख हो गई और ये सब जानकर जोरो को काफी दुगुआ इसके बाद जोरो कुईना से किये हुए वादे को निभाने के लिए दुनिया का सबसे अच्छा दलवार बाज बनने निकल पड़ा अब प्रेजन डे में यहां बारा बज जाते हैं और काया ओफीशलिया बड़ी हो चुकी है इसलिए अब काया की प्रोपर्टी पर कब्जा करने के लिए उसे मारने जाता है वो इस घर से बाहर निकलने के सबी रास्तों को बंद करवा देता है इसके बाद उसके दोनों साती और वो खुद अपने हाथ्यारों के साथ काया को मारने जाने रखता है लेकिन काया उसोप और नामी के साथ यहां के खुफिया रास्तों से दूसरी तरफ जाने लगती है यह लोग दिवारों के अंदर से जा रहा है थे तब ही काया खासती है और उसकी आवाजे सुनकर कलाडूर अपने बिलेट से उस पर हमला करता है वो तिनों यहां से भागते हैं दोसी तरफ जोरों कुएं से निकलने की कोशिश कर रहा था लेकिन जोरों दुबारा से नीचे गिर जाता है मगर जोरों हार नहीं मानता वो दुबारा उटकर उपर चलने लगता है और आखिरकार जोरो कुए से बाहर आ जाता है वहीं कोबी लूफी को पकड़ कर ले जा रहा था लेकिन कोबी को उस सोब की बातों पर थोड़ थोड़ा विश्वास होने लगा था अब तब लूफी को यहां होश आता है तब ही हेल्मेपो उसके पास जाता है लेगिन फिर लूफी सारा का सारा सोप उसके उपर ही निकाल देता है इसके बाद लूफी पूरी तरह से होश में आ जाता है और लूफी कोबी से कहता है कि मुझे यहां से जाना होगा ताकि मैं अपने दोस्तों को बचा सकूँ लेकिन हेलमेपो उसे पकड़ने के लिए उसे मारने वाला था तब ही जोरो यहां आ जाता है और इसके साथियों को मार देता है वो हेलमेपो को भी बेहुश कर देता है इसके बाद जोरो और लूफी अपने दोस्तों को बचाने जाने लगते हैं वहीं घर में काया नामी और उसुप एक पुराने रूम में आकर छुपते हैं। तबी क्लाडोर भी यहां आ जाता है और उन्हें डूनने लगता है। इसी दुरान जोरो और लूफी भी घर के अंदर आ जाते हैं। लूफी उपर जाता है और जोरो दूसी तरफ जाता है। क्लाडोर लूफी को बातों में उलजा कर उस पर कई बर हमला करता है। इसी दुराडोर के एक मुक्का मार के उसे गिरा देता है। दूसी तरफ जोरो भी क्लाडोर के दोनों सातियों से फाइट करके उनने धूल चटा रहा था। और यहाँ अब क्लाडोर लूफी से फेस टू फेस ट्राइट करता है। इसके बाद यह सब लोग बच जाते हैं। मगर नामी इन से कहती है कि हमें तुरंत ही यहां से निकलना होगा, क्योंकि मरीन से निक जान चुके हैं कि हम यहां पर हैं, मगर लूफी कहता है कि हमारे पास तो कोई जहाज भी नहीं है, यह सुनकर काया इन्हें वही जहाज दे देती है, इसके बद उसोब भी इनके साथ इ चिंता मत करो, तुमने अपना काम कर दिया, तुम उन लोगों को आइलेंड से बाहर ले आए, गार्प को लूफी का जहास दिख रहा होता है, और अब गार्प इनसे लूफी के जहास पर हमला करने के लिए कहता है, वहीं वो सब अपने नए जहास पर आराम कर रहा है थे, इसलिए इसके आगे की कहानी को हम अगले पार्ट में देखेंगे, तो अगले पार्ट को मिस ना करने के लिए, हमारे चालर को सब्सक्राइब करके, बेल नोटिफिकेशन को ओन कर लीजेगा, और ये वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजेगा, मि